नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र आपको स्वागत करता हूं Indias Farming चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि mango plant की जो ग्रोथ हम लोग लगाने के बाद जितना ग्रोथ होना चाहिए पर मंथ के हिसाब से, उतना ग्रोथ अगर नहीं होता है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा ताकि हमारा mango plant की ग्रोथ हो। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो आप पूरा देखिए क्योंकि ये काफी इन्फॉर्मेशन वीडियो है और ये जो इशू है, ये जो प्रॉब्लम है, सिर्फ एक किसान नहीं, बहुत सारा किसान mango plant लगाने के बाद वो फेस करते हैं। अगर मैं जो जिस प्रकार से मैं आपको समझा रहा हूँ, इस प्रकार से अगर आप फर्टिगेशन मैनेजमेंट अगर करेंगे तो आपका जो mango plant की ग्रोथ है वो डेफिनेटली होगा और बहुत अच्छा होगा और उसको कोई भी रोक नहीं सकता है। तो वीडियो को आप शुरू से अंत तक बिना स्किप करते हुए देखिए तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। खेतीबाड़ी से जुड़ी नया नया जानकारी पाने के लिए आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, हम लोग क्या करते हैं, mango plant लगाने के बाद मेडिसिन शॉप पे जाते हैं और उनके हिसाब से काफ़ी सारा मेडिसिन लाके हमारा mango plant में यूज करते हैं। लेकिन मेडिसिन शॉप वाला वो वही मेडिसिन देता है, ज़्यादा उसको मार्जिन होता है। ऐसे में क्या होता है, किसान काफ़ी सारा मेडिसिन ला के यूज करता है, अगर रिजल्ट नहीं मिला तो वापस जाता है, दूसरा मेडिसिन लेकर आता है, अगर इससे भी नहीं मिला तो तीसरा मेडिसिन की तरफ जाता है। तो इसमें क्या होता है कि हमारा काफ़ी सारा मेडिसिन वेस्ट होता है, उसके साथ साथ हमारा क्या होता है, टाइम की वेस्टेज होता है, मनी की वेस्टेज होता है और हमको हमारा जो प्लांट है वो प्लांट जितना ग्रोथ होना चाहिए उतना ग्रोथ नहीं हो पाता है। तो सबसे पहले हमको जानना पड़ेगा कि हमारा मेडिसिन, हमारा प्लांट को क्या क्या खाद उर्वरक देना चाहिए और हम लोग खाद उर्वरक देने के बाद भी वो सही से क्या हमारी प्लांट को मिल पाता है या नहीं मिल पाता है। अगर नहीं मिल पाता है तो भी हमको क्या करना चाहिए। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे हम लोग को कौन सा कौन सा उसको खाद उर्वरक को देना चाहिए। सबसे पहले जैसे आपने प्लांट लगा दिया और 45 डेज हो गया या दो महीना हो गया, आपने देखा कि आपका प्लांट का ग्रोथ नहीं हो रहा है, 19 19 19 वाला एनपीके हम लोग यूज करेंगे और ये काफी सारा कंपनी का आपको मिल जाएगा, जो भी अच्छा ब्रांड है वो ब्रांड लेके आप यूज कर सकते हैं। तो इसमें आपका जो पौधे की नाइट्रोजन की कमी, फास्फोरस की कमी और पोटास, ये तीनों की जो कमी है वो तीनों की कमी की दूर हो जाएगी। तो ये प्लांट के लिए नाइट्रोजन, फास्फोरस और जो पोटास है वो काफी जरूरत है, उसकी जो, जो अनअवेलेबल फॉर्म पे रहता है वो उसको उपलब्ध कराएगा। तो सबसे फर्स्ट डोज जो होता है वो नाइट, और ये कभी देना है आपको ना प्लांट लगाने की 45 डेज के बाद आपको, आपको एनपीके 19 19 19 देना चाहिए। इसमें पौधे को नाइट्रोजन मिल जाएगा, फास्फोरस मिल जाएगा और पोटास भी मिल जाएगा। उसके बाद आपको क्या देना चाहिए, ह्यूमिक एसिड देना चाहिए। अभी ह्यूमिक एसिड का काम क्या है कि ह्यूमिक एसिड ये करेगा कि आपका जो रूट है, प्लांट का जो रूट है, वो रूट को ग्रोथ कराएगा और जो भी खाद उर्वरक आप देते हैं तो वो अवेलेबल जमीन पे रहता है, लेकिन पौधे को मिल नहीं सकता है, कभी कभी मिलता भी नहीं है। आप देते हैं लेकिन जितना मात्रा में मिलना चाहिए उतना मात्रा में नहीं मिल पाता है। जब ह्यूमिक एसिड देंगे तो वो क्या करेगा कि वो आप बोल सकते हैं कि आपका रूट कंडीशनर और सॉइल कंडीशनर आपको बोल सकते हैं ह्यूमिक एसिड को। ये करे क्या करेगा कि आपका जो रूट है वो रूट को वो ग्रोथ करेगा, रूट को स्ट्रॉन्ग करेगा, मजबूत करेगा और रूट को जमीन पे चारों साइड में स्प्रेड कर देगा। तो जो भी खाद उर्वरक आप देंगे तो क्या करेगा ह्यूमिक एसिड आपकी जो जमीन पे रहेगा रूट वगैरह वो खाद उर्वरक को सक करे के पौधे की कोने कोने में पहुंच जाएगा। तो इसके लिए ह्यूमिक एसिड का बहुत जरूरी है। और प्लांट लगाने की एक महीने के बाद आप दे सकते हैं या आपको जब भी जो एनपीके का डोज देंगे वो टाइम पे भी आप दे सकते हैं, लेकिन दोनों को एक साथ मत दीजिए, पहले एनपीके दीजिए और पंद्रह दिन गैप पे आप ह्यूमिक एसिड दीजिए। उसके साथ साथ आपको क्या देना पड़ेगा ना, आपको फंगिसाइड कोई भी एक देना पड़ेगा। अभी क्या होता है ना, आपने एनपीके दे दिया प्लस ह्यूमिक एसिड भी दे दिया, अभी खाद उर्वरक मिल रहा है लेकिन आपकी प्लांट में फंगस अटैक है तो भी आपकी प्लांट ग्रोथ नहीं होगा। तो वो केस में आपको क्या करना पड़ेगा कि फंगस दो साइड में अटैक हो सकता है, आपकी पौधे की ऊपर भी हो सकता है और रूट में भी हो सकता है या जड़ में भी, प्लांट की जड़ में भी फंगस अटैक हो सकता है। तो वो केस में आपको कि ऐसा फंगस फंगिसाइड का यूज करना पड़ेगा जो कि आपको पौधे की पत्ते पे भी काम करे और रूट के लिए भी काम करे। तो वो केस में आपको मैं रिकमेंड कर रहा हूँ रेडोमिल गोल्ड यूज कर सकते, वो दो ग्राम को पर लीटर वाटर पे मिक्स करके अगर आप स्प्रे करेंगे तो आपकी जो रूट डिजीज है या रूट में जो फंगस अटैक होता है उसको भी काम करेगा और पत्ते के ऊपर भी वो काम करेगा। अगर रेडोमिल गोल्ड आपको नहीं मिल पा रहा है तो इंडोफिल का एम फोर्टी फाइव भी आप यूज कर, तो ये आपको काफी हेल्प करेगा। अटैक ना होने के लिए ये आपको हेल्प करेगा, या फंगस अटैक हुआ है तो भी वो क्या करेगा, फंगस को वो मार देगा। उसके बाद हम लोग बात करेंगे एक एंटीबायोटिक की मैं अभी बात करेगा जो कि स्ट्रेप्टोसाइक्लिन है। ये आपको क्या करना पड़ेगा, ये एंटीबायोटिक है जो भी आपका प्लांट है, अगर प्लांट में थोड़ा बहुत अगर आपको एंटीबायोटिक वगैरह अगर स्प्रे कर देते तो उसकी फ्रेशनेस आ जाता है, एक्टिव हो जाता है प्लांट। तो जो भी खाद उर्वरक देंगे अगर वो 90 परसेंट काम कर रहा है वो 100 परसेंट वो काम करेगा। जैसे 80 परसेंट या 70 परसेंट अगर वो जो भी खाद उर्वरक आप दे रहे हैं तो वो 100 परसेंट एक्टिव हो जाएगा, फ्रेश हो जाएगा प्लांट। इसके लिए आपको बीच बीच में एक महीने में या दो महीने में एक बार आपको एंटीबायोटिक भी दे दीजिए। एंटीबायोटिक कौन सा यूज करना चाहिए, तो स्ट्रेप्टोसाइक्लिन एंटीबायोटिक को एक पॉकेट को 30 लीटर पानी में अगर आप घोल के अगर स्प्रे करेंगे तो आपका जो प्लांट को काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो जो भी मैंने आपको बताया एनपी एनपी के बताया आपको, देन आपको मैंने ह्यूमिक एसिड बताया, देन आपको मैंने फंगिसाइड का बताया, देन आपको एंटीबायोटिक का बनाया, ये चारों आइटम मैंने आपको बताया। ये अगर आप यूज करते तो डेफिनेटली आपकी प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छा होगा और आपको बहुत कम दिन के अंदर आपका जो प्लांट का ग्रोथ है वो देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आपकी फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर कीजिए ताकि ये कोई भी किसान भाई के लिए ये काम पे आ सके। धन्यवाद।